नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। देखिए दोस्तों, हमने जो RPSC 1st grade के टेस्ट पेपर की जो सीरीज़ शुरू कर रखी है उसको कंटिन्यू करते हैं और जो पहले के टेस्ट पेपर हैं उसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो ये वीडियो खत्म होने के बाद में आप उन टेस्ट पेपर को एक बार ज़रूर देख लेना। देखिए आज का जो लेसन है उसको अपन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है जो श्री अशोक गहलोत उनके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। चार कथन आपको दे रखे हैं और बाद में आपको बताना है सही कूट के आधार पर कि कौन सा कथन है वो सही है। तो देखिए अशोक गहलोत पांचवी बार राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे हैं, तो ये बिल्कुल सही बात है। अशोक गहलोत है वो पांचवी बार राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे हैं। वे पांच बार लोकसभा के सदस्य रह चुके हैं, तो वो पांच बार लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। वे पांच बार केंद्र सरकार के मंत्री, जिनमें उपमंत्री और राज्य मंत्री शामिल हैं, तथा एक बार राजस्थान सरकार के मंत्री रह चुके हैं। तो ये कथन भी आपको सही दे रखा है। वे तीसरी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बने हैं, तो वो तीसरी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बने हैं। आपको ये सभी कथन है वो अशोक गहलोत के बारे में सही दे रखे हैं, इसलिए आपको जो ऑप्शन कौन सा दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन दे रखा है उपरोक्त सभी, ये क्या हो जाएगा इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है राजस्थान के नए चीफ जस्टिस कौन है? तो राजस्थान के नए चीफ जस्टिस हैं वो रविंद्र भट्ट हैं। रविंद्र भट्ट क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है अभी हाल ही में 2018 में राजस्थान के कौन से खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार मिला है? तो राजस्थान के वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? रवि राठौड़ को। रवि राठौड़ को अर्जुन पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है सी ओ पी ट्वेंटी फोर के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो कॉप ट्वेंटी फोर के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तीन कथन आपको दे रखे हैं। देखिए इसका आयोजन पोलैंड के कोतोवित्सा में किया गया था, तो ये इसका आयोजन है वो कोतोवित्सा के अंतर्गत ही किया गया था। कॉप ट्वेंटी फोर के अध्यक्ष हैं वो माइकल कुर्तिका थे, ये भी आपको सही दे रखा है। इस सम्मेलन में पेरिस जलवायु समझौता 2015 को लागू करने के लिए 194 देश हैं वो सहमत हुए थे। तो आपको तीनों कथन हैं वो कॉप ट्वेंटी फोर के बारे में आपको सही दे रखे हैं, इसलिए आपको जो कूट दे रखा है वन टू थ्री ये सभी कथन है वो इसके अंतर्गत सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो सुनील अरोड़ा हैं। सुनील अरोड़ा क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है किस प्रसूति शास्त्री को 2018 में नोबेल शांति पुरस्कार का विजेता घोषित किया गया है? तो ये देखिए किसको किया गया है, डेनिस मुकवेजे को किया गया है। डेनिस मुकवेजे क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। 2018 में नोबेल शांति पुरस्कार से इन्हीं को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है एशियन गेम्स 2022 है वो कहाँ आयोजित होना प्रस्तावित है? तो एशियन गेम्स 2022 का आयोजन है वो होंगझाऊ में होना प्रस्तावित किया गया है। होंगझाऊ क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है चौदह नवंबर 2018 को तमिलनाडु के श्रीहरिकोटा में अब तक के सबसे भारी rocket G S L V M K three D two ने सबसे भारी और उन्नत संचार उपग्रह का प्रक्षेपण किया है। तो कौन से संचार उपग्रह का प्रक्षेपण किया है? जी सेट ट्वेंटी नाइन का प्रक्षेपण किया है। जी सेट ट्वेंटी नाइन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है, निम्न में पुस्तक और पुस्तक का लेखक का कौन सा जोड़ा है वो सुमेलित नहीं है, वो आपको बताना है। तो देखिए पुस्तक आपको दे रखा है द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर, ये शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है, बिल्कुल सही बात है। द रिकोगनिन है वो जॉन ग्रिसन के द्वारा लिखी गई है। God save the honourable supreme court ये फोली एस नरीमन के द्वारा लिखी गई है। Gandhi the years that change the world Bob Woodworth के द्वारा। देखिए ये आपको इसमें गलत दे रखा है, आपको ये बताना था कौन सा सुमेलित नहीं है। ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किसमें ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात है वो क्या है, न्यूनतम है। तो शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में 2011 की जनगणना के अनुसार शिशु लिंगानुपात है वो न्यूनतम कौन से राज्य के अंतर्गत था? हरियाणा राज्य के अंतर्गत। तो ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? तो हनुमंत सिंह है, उस समय राजस्थान का एकीकरण हुआ था तो जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? हनुमंत सिंह। नेक्स्ट आपको देखा है निम्नलिखित किस मौर्यकालीन अभिलेख के दुर्भिक्षकाल की सहायता प्रदान किए जाने का विवरण है वो प्राप्त होता है। तो कौन से अभिलेख से प्राप्त होता है? महास्थान अभिलेख से प्राप्त होता है। ऑप्शन आपको जो सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको लेखक और उनसे रिलेटेड जो कृतियां हैं वो दे रखी हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो देखिए एक तरफ आपको लेखक दे रखी है और एक तरफ कृति दे रखी है। देवी चंद्र गुप्तम है वो विशाख दत्त के द्वारा लिखी गई है, बिल्कुल सही बात है। बाद में लघु जातक है वो आर्यभट्ट के, ये तो गलत दे रखा है। वराहमिहिर के जो त्रिकोणमीय ज्ञान के परिचायक है और वराहमिहिर ने फलित ज्योतिष के लघु जातक, वृहद जातक और वृहद संहिता नामक तीन ग्रंथ हैं वो लिखे थे। तो आर्यभट्ट क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कौन सा सही सुमेलित नहीं है वो आपको पूछा था। बाद में जो हतस्यार्वेद है वो पालकाप्य के द्वारा लिखा गया और पंच सिद्धांत है वो वराहमिहिर के द्वारा लिखा गया है। तो इसमें जो आपको ऑप्शन सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा है विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक तो कौन था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? धर्मपाल था। ऑप्शन आपको जो सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है निम्नांकित में से कौन सा युग्म है वो सही सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, कौन सा सही सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौरानवे में, उसके बाद में नेक्स्ट दे रखा है हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी तिरासी में, सेडलर यूनिवर्सिटी कमीशन अठारह सौ अट्ठावन में। ये आपको इसमें सही सुमेलित नहीं दे रखा है, ऑप्शन जो थर्ड हो जाएगा वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है निम्नलिखित में से किसका नाम अठारह के विद्रोह से नहीं जुड़ा है? तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, किसका नाम नहीं जुड़ा है। देखिए कर्नल सेंट लेगर का नाम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इसका नाम कहीं भी नहीं आता है। लेफ्टिनेंट कर्नल गिब्स और कर्नल वेलेस, उपरोक्त तो सभी इसका आंसर हो जाएगा। इन तीनों का ही नाम है वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से नहीं जुड़ा हुआ है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड मैंने आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है, उसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो ये वीडियो खत्म होने के बाद में आप उसे देख लेना। नेक्स्ट आपको देखा है हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना है वो किस वर्ष की गई थी? तो हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना है वो उन्नीस सौ तेरह ईस्वी के अंतर्गत की गई थी। उन्नीस सौ तेरह क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है वो सही सुमेलित नहीं दे रखा है। तो देखिए आपको दे रखा है दिल्ली षड्यंत्र केस अमीरचंद, काकोरी षड्यंत्र केस अशफाकुल्ला, लाहौर षड्यंत्र केस जतिन दास और बाद में नासिक षड्यंत्र केस राम बिहारी बोस। ये नासिक षड्यंत्र केस राम बिहारी बोस क्या हो जाएगा, ये सही सुमेलित नहीं है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा है निम्न में से किसे राम मोहन राय के धार्मिक और सामाजिक विचारकों के विरोध में प्रारंभ किया गया था? तो कौन से समाचार पत्र को प्रारंभ किया गया था? समाचार जो चंद्रिका है उसको प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन आपको जो सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्न में से कौन सा एक असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण नहीं था? तो असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण इनमें से कौन सा नहीं था? तो देखिए इसमें नमक कानून है वो असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण नहीं था। ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में क्रांति के समय यहाँ के A G G agent to governor general हैं वो कौन थे? तो देखिए मैंने आपको जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वीडियो प्रोवाइड करवाया था उसमें बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में यहाँ के ए जी जी कौन थे, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस थे। तो ऑप्शन जो आपको थर्ड है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। सारे क्वेश्चन मैंने आपको उसमें इंक्लूड किए थे और डिटेल के माध्यम से मैंने आपको उसमें समझाया है। अगर आपने वो वीडियो अच्छे से देखा है तो आपके वो सारे क्वेश्चन है वो उसी टाइम समय वो याद हो चुके होंगे। नेक्स्ट दे रखा है इस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया था। तो देखिए किसने बनाया था? प्रताप समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन है उसने भारत को चर्चित बनाया था। प्रताप क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको देखा है निम्न में से कौन महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंध नहीं था? तो इनमें से देखिए मोहनलाल जालोरी है वो महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित नहीं थे। ऑप्शन आपको जो फर्स्ट दे रखा है वो राइट आंसर होगा। देखिए मैं क्वेश्चन पढ़ूँ उसी समय आपको खुद से इमेजिन कर लेना है कि कौन सा आंसर इसका राइट होगा। आप मैं क्वेश्चन पढ़ूँ उसी समय क्वेश्चन पे आपको फोकस नहीं करना है, मैं क्वेश्चन पढ़ूँ उसी समय आपको आंसर पे फोकस करना है, क्योंकि मैं आपको डायरेक्ट उसका राइट आंसर बताता हूँ बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है शिवाजी के अष्टप्रधान में किसे सामान्यतः युद्ध क्षेत्र की जिम्मेदारी नहीं दी जाती थी? तो देखिए किसको नहीं दी जाती थी, पंडित राव और न्यायाधीश हैं उनको युद्ध क्षेत्र की जिम्मेदारी है वो नहीं दी जाती थी। तो पंडित राव एंड न्यायाधीश क्या होगा इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट दे रखा है, वीर विनोद के अनुसार हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना की जो संख्या है वो कितनी थी? तो देखिए वीर विनोद के अनुसार जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था Maharana Pratap और अकबर के बीच में, अकबर की ओर से मान सिंह ने उसका नेतृत्व किया था। तो मुगलों की जो सेना है उसकी संख्या वीर विनोद के अनुसार कितनी थी? अस्सी हज़ार थी। अस्सी हज़ार क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है, सतत विकास की अवधारणा सर्वप्रथम सन्निविष्ट की गई थी, तो किसके अंतर्गत ये सम्मिलित की गई थी? World Commission on Environment and Development 1987 की रिपोर्ट है, उसके अनुसार इसमें वो सम्मिलित किया गया था। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखा, कौन सा पौधा जल में उपस्थित प्रदूषक को सर्वाधिक अवशोषित करता है? तो कौन सा पौधा करता है? इकोर्निया पौधा करता है। इकोर्निया क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा है, जैव विश्व जैव विविधता दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो विश्व जैव विविधता दिवस है वो कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है। 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। देखिए जो विश्व के 12 महीनों में देखिए जो भी प्रमुख दिवस हैं, प्रमुख तिथियां हैं, तो उनके लिए मैंने आपको अलग से दो वीडियो प्रोवाइड करवा रखे हैं। पहले वीडियो में जनवरी से लेकर जून तक और दूसरे वीडियो में जुलाई से लेकर दिसंबर माह तक जो भी महत्वपूर्ण दिन और तिथियां हैं वो आप सारा उसके अंतर्गत मैंने दे रखा है। पूरे महीने में बारह महीने में कौन कौन से जो दिवस हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो वीडियो आप एक बार ज़रूर देख लेना। उसकी लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप उन वीडियो को देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपको दे रखा है, वह अभिक्रिया जिससे उपयोगी जीन की कई प्रतिकृतियां हैं उनका संश्लेषण पात्रे विधि के द्वारा किया जाता है, तो वो कौन सी क्रिया थी? तो देखिए वो पीसीआर के नाम से जानती है। पीसीआर क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? प्रमस्तिष्क होता है। प्रमस्तिष्क क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। तो देखिए दोस्तों ये सीरीज है वो आगे इसी तरीके से जारी रहेगी। इस वीडियो में फिलहाल अपन इतनी ही बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए ताकि सभी को अपनी स्टडी में बेनिफिट मिल सके, सभी अपनी तैयारी का एनालिसिस कर सकें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटे के आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको समय समय के ऊपर पहुँचते रहे।